Krebs cycle. First the contents, the Krebs cycle. Students, से हमने जो फर्स्ट हाफ देखा है उसमें हमने क्रेब्स साइकिल का जनरल इंट्रोडक्शन पढ़ा है कि क्रेब्स साइकिल जो है वो बेसिकली इसकी लोकेशन क्या है और क्रेब्स साइकिल के अंदर जो है कौन कौन से मालिक्यूल जो है वो प्रोड्यूस हो रहे हैं। तो उसमें हमने सिंपल बात की है कि क्रेब्स साइकिल जो है माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर हो रहा है। क्रेब्स साइकिल जो है एसिटाइल कोएंजाइम ए से स्टार्ट हो रहा है और सबसे पहला जो मालिक्यूल बनता है क्रेब्स साइकिल के अंदर वो सिट्रिक एसिड है। और इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट चीज़ हमने पढ़ी है वो ये है कि क्रेब्स साइकिल में तीन एन ए डी एच बनते हैं और एक F A D H two बनता है। अब हम इस साइकिल को डिटेल में देखते हैं कि कौन कौन से स्टेप्स हैं जहां ये N A D H produce हो रहा है या फिर कार्बन डाइऑक्साइड बन रही है या फिर F A D H two produce हो रहा है। सो क्रेब्स साइकिल चूँकि ये साइक्लिक प्रोसेस है, साइकिल ऐसी चीज़ को कहते हैं जो कहीं भी एंड नहीं कर रही होती है। तो लिहाजा अगर हम ये कहें कि यहाँ से क्रेब्स साइकिल स्टार्ट हो रहा है, यहाँ एंड हो रहा है, तो साइकिल तो कहीं भी स्टार्ट नहीं होता, कहीं वो तो होता ही सर्कुलर है, एक राउंड फॉर्म में है। तो लिहाजा एक साइक्लिक पाथ पाथवे है ये, और इसके अंदर कोई एंड प्रोडक्ट नहीं होगी बल्कि बाई प्रोडक्ट्स होती हैं। जैसे ग्लाइकोलिसिस में देखें ना, ग्लूकोज से एंड पर क्या बन गया है, पायरुवेट बन गया है। क्रेब्स साइकिल में एंड प्रोडक्ट नहीं है, बल्कि जो चीज़ें बन रही है वो दोबारा फिर रिसाइकिल हो रही हैं, रिसाइकिल होती जा रही हैं। अलबत्ता कुछ जो है इसमें बाई प्रोडक्ट्स जो है बनती हैं जो कि आगे फर्दर यूज़ नहीं होती हैं। Here we have the complete cycle of tricarboxylic cycle या फिर इसको क्रेब्स साइकिल जो हमारे पास है। इसको हम अपनी आसानी के लिए यहाँ से स्टार्ट करेंगे। Acetyl coenzyme A, acetyl coenzyme A basically बना था पायरुवेट की डिग्रेडेशन से। जब पायरुवेट ग्लाइकोलिसिस से पायरुवेट आया था माइटोकॉन्ड्रिया में, पायरुवेट जब फर्दर उसकी ब्रेकडाउन हुई है तो उससे पायरुवेट से एसिटाइल कोएंजाइम ए बना है। अब acetyl coenzyme A will react with oxaloacetic acid. अच्छा, ये रिएक्शन चूँकि माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर सारी चीज़ें हैं तो लिहाजा माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर ही ये रिएक्शन होगा। तो इस रिएक्शन से अगर आप गौर करें, oxaloacetic acid is a four carbon molecule, जबकि acetyl coenzyme is a two carbon. इन दोनों के कंबाइन करने से बनेगा सिट्रिक एसिड जो कि सिक्स कार्बन मालिक्यूल है, तो ऐसा सिट्रिक एसिड बनेगा। अब सिट्रिक एसिड जो है यहाँ ज़्यादा सिंपल वे में लिखा गया है, सिट्रिक एसिड आगे फर्दर अपना एक आइसोफॉर्म बनाती है जिसको हम कहते हैं आइसोसिट्रेट या आइसोसिट्रिक एसिड। तो आइसोसिट्रिक एसिड आगे कन्वर्ट हो जाता है अल्फा कीटोग्लूटारेट के अंदर। अगर हम इसमें देखें तो अल्फा कीटोग्लूटारेट जब बन रहा है तो one molecule of carbon dioxide is released here and one molecule of N A D H is formed here. इसका मतलब है कि सिक्स कार्बन मालिक्यूल में से एक कार्बन जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड की फॉर्म में निकल गई है। अब ये फाइव कार्बन मालिक्यूल है हमारे पास, that is alpha keto glutarate, साथ एक एन ए डी एच जो है, तो डेफिनेटली एन ए डी एच अगर बना तो इसका मतलब है हाई एनर्जी इलेक्ट्रॉन्स यहाँ हार्वेस्ट किए गए हैं citric acid cycle, citric acid molecule से।
ओके, नेक्स्ट स्टेप के ऊपर alpha ketoglutarate is converted into succinic acid. Succinic acid को बाद दफ़ा सक्सीनेट भी लिखा जाता है। अच्छा, इसमें भी एक इंटरमीडिएट स्टेप होता है जिसको, जिसमें सक्सीनाइल कोएंजाइम ए बनता है और फिर ये आगे से जो वो स्टेप चलेगा। ओके, तो अल्फा ग्लूटारिक एसिड अगर हम देखें या अल्फा कीटोग्लूटारेट है ये, यानी दोनों वर्ड्स यूज़ होते हैं। You can use alpha ketoglutaric acid और you can use alpha ketoglutarate. इसमें डीकार्बोक्सिलेशन होगी, एक कार्बन जो है वो मज़ीद कार्बन डाइऑक्साइड फॉर्म में यहाँ से निकल जाएगा और ये सक्सीनिक एसिड जो है वो फोर कार्बन मालिक्यूल बनेगा। अच्छा, इस स्टेप के अगर आप थोड़ा सा गौर करें, जो ग्लूकोज की तरफ से दो कार्बन आए थे एसिटाइल कोएंजाइम ए की फॉर्म में, वो एक इस स्टेप के ऊपर निकल गया है और जबकि दूसरा कार्बन जो है वो इस यहाँ निकल गया। तो इसका मतलब है यहाँ सक्सीनिक एसिड बनने तक जो कार्बन स्केलेटन है वो कम्प्लीटली डिग्रेड हो गया है, वो सारा का सारा कार्बन स्केलेटन कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट हो गया है। अच्छा, इस स्टेप के दौरान one molecule of NADH is formed and one molecule of GTP is formed. ये मैंने कहा था जीटीपी बेसिकली इक्विवेलेंट होती है एटीपी के। सेल के अंदर ये जीटीपी एटीपी भी बना सकती है या जीटीपी एज जीटीपी भी सेल के अंदर यूज़ हो जाती है। तो इस तरह से वन मालिक्यूल, ये वो वाहिद एनर्जी करेंसी एटीपी का मालिक्यूल है जो बनता है क्रेब साइकिल में। बाकी कहीं भी क्रेब साइकिल में आपको एटीपी का मालिक्यूल बनता नज़र नहीं आएगा। जस्ट एनएडीएच और एफएडीएच टू बन रहे हैं। तो ये एक सेकेंड एनएडीएच बना था यहाँ, then succinic acid is converted into, यहाँ इसके डिफरेंट स्टेप्स हैं। यहाँ इससे बेसिकली फ्यूमेरिक एसिड बनता है, फ्यूमेरिक एसिड से आगे जो है वो फर्दर जो है इसके जो है वो ऑक्सैलोएसिटिक एसिड जो है वो बनेगा। तो अब ये फर्दर स्टेप्स जो हैं इसमें पहले स्टेप के ऊपर एफ ए डी एच टू बनेगा और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप के ऊपर एन ए डी एच बनेगा। और ये F A D H two and N A D H, तो यहाँ अगर हम टोटल देखें there are one two three, three N A D H molecule जो है वो सिंथेसाइज हो रहे हैं, one second molecule and the third molecule of, तो three molecule of N A D H synthesize here and one molecule of F A D H two. तो यही यानी कि अगर हम ओवरऑल देखें तो क्रेब साइकिल के अंदर हम यही पढ़ते हैं three N A D H molecule, one F A D H two molecule बना है और वन मालिक्यूल ऑफ जी टी पी जो है वो कंज्यूम। और by the end of this, जब हम रिएक्शन कंप्लीट कर रहे हैं तो दोबारा हमसे हमारे पास वही ऑक्सैलो एसीटेट आ गया है जहाँ से हमने स्टार्ट लिया था। तो इसी साइकिल की वजह से, इस साइकिल की वजह से हम इसको जब क्रेब साइकिल कहते हैं, यानी से ये पाथवे जो है इसको एक साइकिल का नाम दिया जाता है। So what is the overall reaction of Krebs cycle? Krebs cycle का ओवरऑल रिएक्शन अगर हम सम अप करने की कोशिश करें तो इसमें सबसे पहले एसिटाइल यूनिट एंटर हुआ है एसिटाइल कोएंजाइम ए की फॉर्म में, तो एसिटाइल कोएंजाइम ए एंटर हुआ है, तीन एन ए डी जो है वो इस्तेमाल हुए हैं इसमें, और one molecule of F A D, one molecule of A D P और वन इनऑर्गेनिक फास्फेट यूज हुआ है।
आउटपुट क्या है? एसिटाइल यूनिट के पास दो कार्बन थे, वो दोनों कार्बन डाइऑक्साइड के फॉर्म में रिलीज हो जाएंगे, तो हम लिखेंगे टू सी ओ टू। इन जो एसिटाइल ग्रुप है वो कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट हो गया है। थ्री एन ए डी जो है they are converted to three N A D H, जिसे एफ ए डी जो है it is converted into F A D H two, और ए डी पी और इनऑर्गेनिक फास्फेट दोनों मिलकर क्या बना देंगे, जी टी पी सिंथेसाइज कर देंगे। तो this is the overall reaction of. अच्छा, क्रेब साइकिल अगर हम गौर करें, क्रेब साइकिल बजाते खुद सिर्फ एक ए टी पी का मॉलिक्यूल दे रहा है, लेकिन क्रेब साइकिल की ख़ास बात है एन ए डी एच और एफ ए डी एच टू की प्रोडक्शन, क्योंकि at an average one at N A D H molecule will produce three A T P molecules. तो अगर एक क्रेब साइकिल के अंदर तीन एन ए डी एच बने हैं तो it mean three multiplied by three nine A T P molecule बनने हैं, और एक एफ ए डी एच टू जो है अप्रॉक्सीमेटली टू ए टी पी मॉलिक्यूल देगा। तो it means nine A T Ps and two जो नाइन ए टी पी आएंगे एन ए डी एच से और दो ए टी पी हमारे पास आएंगे एफ ए डी एच टू से।